गुर्मोनिंग क्लास बटा 11.2 कंप्लीट हो गई है हमारी 11.3 क्लास जो एक्सरसाइज वो स्टार्ट होगी और अब 11.3 से लेकर 11.4 में भी आप ट्रेंगल्स बनाना सीखोगे तो मैंने आपको बताया था ट्रेंगल्स बनाने के लिए आपके पास कम से कम तीन मेजरमेंट होन क्लास तीन मेजरमेंट होने चाहिए या तो तीनों साय्ट स में ये या दो साइड्स हो कि धूर और इंगलिवान हो या RHS एक ये राइट एंगल एक हायपटैस और अधर साइट आपको गिवन हो तभी आप प्रेंगल कंस्रा कर सकते हुए तो अब यह वाद वूफ ट्रेंगल फ्यर में मतलब फियर ली बनानी है ठीक है हर एक कोशन के साथ में आपको रेंगल जरूर बनेगी अभी मैं दिखाती यह से बनेगी फ्रस्ट कोशन है कंस्ट्रॉक्ट एड्ट एटी एकवियुथ एड्यध्यवन आने वह एंक विद्धी साइद् इसका मतलब सभी साइड आपकी पांसेंटेमिटर हो जाएंगे ठीक है तो देखते कैसे बनाएंगे आपने क्या करना विटाए एक रफ ट्रेंगल मैं आपको बताया था कि बनानी है तो पहले आप एक रफ ट्रेंगल ना लो विटां इसका नाम देतो पी क्यों और वार एकसरसाइज 11.3 सब्सक्रों सब्सक्की अरे एक साइड लाई शक्रों सब्सक्रशच से इसकी हर एक साइड फाइब स सेंटेमिटर पशाघ तो अब आपने क्या करना है इस को करने से से पहले मैं आपको समझा पी क्यों आपने बेस लेना 5 cm फिक्यों उपर आपने 5 cm की अपनी कमपास खोल कर एक आख लगा होगे यहाँ पर वह आख कहीं पर भी कट सकती है आपकी सेकेंडली उतनी ही कमपास है क्योंकि सेम साइड है हमारी आर पर रखोगे और जो प्रीवेस आ पर आप आजाएगा पीको क्यों को सजर्ण कर देंगा पीको और किसा जण कर देंगे चाहिए देखते हैं कर देखू 5 cm कि मैंने बना ली है यह यह लाइन सेग्मेंट है क्योंकि आप इस तरीकी से लिखेंगे यह मेरी पास नीचे क्या नाम था क्यों और तो मैं इसको नाम साइट इक्वल है मैंने इसके जितनी आपकी जो कमपास है वो उपन कर लिए क्यों आर जितनी रेडियस लेकर क्यों पर अपनी टिप रखनी है कमपास की और आपने उपर आप लगानी है ठीक है लगा दिया अपने उपर राख उसके बाद सेम कमपास का यूज़ करते हुए आर पर टिप रखनी है आप कमपास की और प्रिवियस आर को जो यह आर थी हमारी इसको कट कर देंगे तो जिस पॉइंट पर यह दोनों आर को कट करेंगी वो पॉइंट आपका क्या था यहाँ पर देखेंगे पी तो आप यहाँ पर इस तरीके से और पी को आर के साथ में मीट कर देंगे यहाँ पर देखेंगे मैंने पी को यह थोड़ा से यहां तक मिले गए यहाँ पर पी को के साथ मिला मीट कर दिया है जान कर दिया और पी को आर के साथ तो इस तरीके से पी क्या हूं आर क्या हो गई आपके वास रिक्वायर ट्रेंगल बन गई इस तरीके से आपकी रिक्वायर ट्रेंगल बन गई ठीक है तो आपके लिख देंगे ट्रेंगल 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 बने तो आप एक रफ ट्रेंगल बना लो आपने एकस वाई और जैडा आपने एक ट्रेंगल ना री यहां पर देखो एकस वाई कितना दिया हुआ 5.5 तो यहां पर एकस वाई होगे आपके पास 5.5 सेंटिमिटर ठीक है वाई जेट 4.5 4.5 cm और XZ 6.2 तो XZ हमारी दर है यह हो जाएगी 6.2 cm ठीक है अब आपने क्या करना है इस figure की help से आपने original पिछ अबनाने तो आपने पहले बेस में क्या लेना है 4.5 ठीक है बेस 4.5 लेंगे वाइपटी प्रक्यर 5.5 यह लगाएंगे यहां पर और जैड़ पर रखकर 6.2 की इस प्रीवेस आपको कट कर देंगे जिस पॉइंट पर कट करेंगे वह एक्स पॉइंट आजाएगा ठीक है देखेंगे बिटा सबसे पहले मुझे लेनी है नीचे बेस लेना है वाइज वॉइ सेड़ तो 4.5 संटीमीटर का मैंने यहां से देखनाओ जीरो से स्टार्ट करेंगे यह आप तक यह हमारे पास आ गई Wkeen, 4.5 संटीमीटर एटक है अब आपने क्या करना है वाई पा कितनी लेनी है पाइप पॉइंट 5 तो आपने कमपास ओपन करनी है 5.5 cm जितनी यह देखे हैं और वाइपर टिप रखकर आपने आख लगानी है देन आपने जैड से कितनी लेनी है 6.2 6.2 यह रहां तो जैड पर टिप रखोगे और 6.2 के आग लगा होगे इसने जहां पर भी कट किया वह पॉइंट आपका आगया एक्स पॉइंट तो एक्स से वाइप को मीट कर दो जैन कर दो और एक्स से जैड को जैन कर दो तो यहां पर यह जो लाइन है यह कितने सेंटेमीटर की थी 6.2 सेंटेमीटर की और यहां पर यह लाइन जो थी यह थी 5.5 सेंटेमीटर की तो इस तरीके से आपकी एक्स यजड ट्रेंगल एक्स वाइजड इस रिक्वाइड ट्रेंगल ठीके विद यजड हमारे पास है 4.5 सेंटेमीटर एक्स वाइज 5.5 सेंटेमीटर एंड वाइजड वाइजड नहीं एक्स जड इक्वाइज में 6.2 सेंटेमीटर ट्रेंगे आपको ट्रेंगल कंसर्ट करनी है एफजी अब बेटर मैंने रफ पिच्वाइज बनाती है इस कॉशंड की गिवन है और आपको आपको इस पॉइनट पाइज अपको फैज इंड वाइज आपको है ने क्या नहीं जाएज परने कैसे करहणे आपने पहले यह बेस ले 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 ना एफ जी सिक्स पॉंट फाइव सेंटेमेटर जैसे पीछे लिया था ने फिर यह जो एफ आएगा एफ पर अपने कमपास की टिप रखोगे और सेवन सेंटेमीटर ओपन करके आग लगा दोगे इसी तरीके से आप जीप पर पास रखोगे टिप यहां पर आपने जब यह लिए दिका सेंटर पॉइंट रखोगे लिका तो आपने लिए लेटिकल में और यहां पर जब रखोगें तो उपह से एंगल को मैसक्त निए दो एंगल पता चलते हैं तो तीसरा एंगल जब निकाल होगी तो तीनों का टोटल करके देख लिएक 180 आता है तो आपकी ट्रेंगल सही बनी हुए यदि 180 नहीं आएगा तीनों को टोटल इसका मतलब ट्रेंगल में कुछ है प्रॉब्लम में ठीक है तो यह कोशन आपको सेल्फ करने अपने अप कंस्ट्रक्ट आट रेंगल पी क्यों आप जिसमें पी क्यों गिवन है क्यों आर किवन है एक एंगल की बने दो साइड और एक एंगल की वन है तो अब आपने क्या करना है यह सब्सक्राइब औरम सब्सक्राइब क्यों आदा तो अब आपने रखकर पी तक प्यों फाइन उनड़ यह यह यहां पर तोड़ी सी बड़ी बन रही है एक सेकेड आपने क्यों उपर रखकर टिप को कट करना है यह जो पॉइंट आएगा आपका यह जाएगा पी पॉइंट ठीक है और यह दिवी है 4.5 सेंटेमिटर अब आपने पी और आर को मीट करना है ठीक है पी और आपको जैन कर दिया तो इस तरीके से आपको पी क्यों आर ट्रेंगल में लिगए जिसमें दो साइड और एक एंगल आपको गिवन था तो यहाँ पर लिखेंगे ट्रेंगल पी क्यों आर इस रिकोरेड क्यों ट्रेंगल वेद क्यों रिकोल में फौर सेंटिमिटर ठीक है और पी क्यों इकोवल में 4.5 सेंटिमिटर एंड एंगल क्यों इकोल में 120 इगे ठीक है बेटा कोशन नंबर फिफ्ट देखेंगे कांस्ट्रक्ट आट रेंगल ए बीसी ट्रेंगल बनानी है ए बी गिवन है ए सी गिवन है और एंगल ए 75 डिगरी गिवन है ठीक है तो देखते हैं इसमें मैंने ये रफ पिच्चर बनाई है एसी 5.2 तो बेटा हमांको बेस तो गिवन नहीं है न यहां पर बीसी गिवन नहीं है तो आप इस पिच्चर को ऐसे बनाऊगे आप पहले एबी लोगे ठीक है एबी के उपर एंगल मैज़र करोगे एंगल बनाने के बाद एसी 5.2 कट करोगे तो उससे आपकी आपने एबी ले ले ली फोर सेंटेमेटर को टिक है अब हो गई फोर सेंटेमेटर को टिक है और यह पर आपने अपनी मर्जी से आख लगा कर यह मैंने थोड़ा सच्च डिए लिए कि सेमी सरकल सब्सक्राइब कर ली मैंने चिक है कि उसके बाद यह जीरो डिगरी जहां से स्टार्ट होता है पहला कट लिया दैन मैंने थीओंं तो आपको ना सिक्स्टी चाहिए सिग्यमं का दोनों इंगल नहीं चाहिए तो आपने क्या रखकर शीवाउंध लगा दे यह जो एंगल आएगा यह नाइंटी दिखाएगा अब आपको मैं आपने दो 75 पहले हमें 90 बनाना पड़ेगा 75 के लिए तो हमने पहले यह बना लिए ठीक है अब ध्यान से देखना बिटा आपके पास में दो डाक भी कर रहे हूं एक यह पॉइंट है और एक यह पॉइंट ह यहां से लेगर यहां तक 60 हो गया इन दोनों के बीच में गयाब 30 तो मैं इस यह 30 डिग्री का गयाब है इसको मैं हाफ करूंगी तो वहां से 15 आएगा 60 यह 75 डिग्री के इंकल हो जाएगा तो आपने इन दोनों पर उतनी ही कमपास से कोई छोटे बड़ी नहीं कर नहीं है आप लगाओ साइड में थोड़ी सीधर और इस आपको कट कर दो ठीक है थोड़ा छोटा भी कर सकते हो आप कमपास को ऐसी बात नहीं कि छोटा नहीं कर सकते हो आप इस से मीट करोगे तो यह आपका जो एंगल आएगा इस 75 डिग्री कर आएगा ठीक है यह यह इस चिप का दियानक ना हमेशे ही पॉइंट पर जाकर मीट करने चाहिए अब उसने क्या का था कि एपॉइंट से जब आप एंगल बनाओगे एपर तो आपने 5.2 लेना सी के लिए सी पॉइंट इसी लाइन पर कहीं आएगा तो 5.2 सेंटेमेटर की हम गमपास को लेते हैं ठीक है 5.2 को ली ए पमपा टिक पर रखेंगे और 5.2 सेंटेमेटर कट कर देंगे 5.2 सेंटेमेटर कट करने से हमारे पर सी पॉइंट आ गया C को और B को मिला दो join करने से हमारे पास strangle आ जाएगी clear यह angle कितने का था 75 degree का और यहाँ पर यह जो line थी यह थी 5.2 cm clear दिखते हैं लिखेंगे आपर ABC is a required tangle with AB equal में 4 cm angle A equal में 75 degree और AC equal में 5.2 cm ठीक है कोशन समझ मैंना है सभी को सबसे पहले A हमने base लिया A के उपर हमने convenient radius लेकर एक आग लगाई फिर यह जीरो डिगरी यहाँ पर जो line के पर touch करता है इसको बोलते है जीरो डिगरी इस जीरो डिगरी से हमने पहला cut लगाया देन दूसरा cut लगाया ठीक है फिर इन दोनों पटों पर रखकर 75 डिगरी के एंगल की वाली जो line थी ठीक है इस line पर हमने A पर tip रखकर बास की और 5.2 कट किया उससे हमारी ट्रेंगल आ गई ठीक है के लिए गुद्मोर्निंग क्लास बेटा आप question number 6 देखेंगे construct and isoless triangle isoless triangle वो triangle होती है जिसमें दो sides equal हो तो हमें वो triangle बना नहीं जिसके 2 sides equal है in which equal sides 4.2 तो equal जो दोनो sides है वो 4.2 की हो जाएगी और उन दोनो angles के बीच में जो equal sides है उनके angle जो दोरो sides के बीच का angle है वो दे रखा 110 degree जो 110 degree का angle है वो आपका D यानि protector से बनेगा ठीक है 110 degree का जो angle है वो किसे बनेगा डी यानि प्रोटेक्टर से यानि इस से ठीक है तो देखते हैं कैसे बनेगा यह रफ ट्रेंगल बनाई है मैंने देख लो कि इसमें ABC नाम नहीं दिया था मैंने अपने आपी नाम लिए क्योंकि बेस क्या लेंगे हाँ BC लेंगे 4.2 सेंटेमीटर यह देखो बेटा 4.2 दिख रहा है 0 से स्टार्ट करके 4.2 सेंटेमीटर ले लिए यहां पर नाम आगया BC अब आपने क्या करना है 110 डिगरी का एंगल बनाना है आपने कंपास से नहीं बनाना है आपका एंगल बनेगा प्रोटेक्टर से यानिए से तो आपने यह देखो स्टार्टिंग पॉइंट दिख रहा है इस पॉइंट को आपने बी पर रखना है बिल्कुल लाइन आपकी ओवर लैप होनी चाहिए लाइन थोड़ी सी भी बहार नहीं नजर आने चाहिए दखो ओवर लैप लाइन नजर आ रही है अब आपने 110 ड ध्यान रखना यदि आपने सी पॉइंट यदि राइट साइव देखो तो आपने डी का हमेशा उपरवाला पार्टी एस करना है क्लोक वाइज वाला यह दिनि बी पर बना रहे हो लेफ्ट हैंड है पर अगल को बीज से मिला देंगे जॉइन कर दिया अब आपके पास यह जो लाइन आई है आर रहा है इस रहे के उपर आपने ए पॉइंट फॉइंड आउट करना और वो कितनी दूर है 4.2 सेंटि मिटर तो आपने स्केल की साहिता से 4.2 सेंटेमिटर की आर्क खोलनी है 4.2 सेंटेमिटर की स्केल से डारेक्ट नहीं करना है आपने कमपास का यूज करना है बी पर रखनी है आर्क लगानी है यह आगया ए पॉइंट आपका ठीक है यह पॉइंट भी आपका 4.2 सेंटेमिटर का हो गया ठीक है अब आपके पास ए पॉइंट आ गया बी पॉइंट आ गया सी आ गया तो ए और सी को जॉइन कर दो यह आपके पास रिक्वाइड आइसो लेस ट्रेंगल आ जाएगी तो कह लिखेंगे ट्रेंगल ए बी सी इस एन आइसो लेस ट्रेंगल विच एस बी सी इकवल में 4.2 सेंटेमिटर ए बी 4.2 सेंटेमिटर एंड एंगल बी इकवल में 110 डिग्री ठीक है कम्पलीट हो गई बेटा आपकी एक्सराइज कम्पलीट हो गई है 11.3 एक्सराइज सभी बच्चों ने काम करके 12 बज़े से पहले बेजना है कोई भी बच्चा काम लेट नहीं बेजेगा इसमें मैंने एंगल थर्ड आपका नहीं बनाया था एंगल थर्ड आपको खुद बनाने ठीक है